ग्रामिन विकास एब मचायती राजमंत्री अनिशर्मा का कहना है कि बींग हुमन सस्ता की तरब से मंडी में लगाया गया पहला फ्री मेडिकल चेकप कैम्प हुरी तरह से सफल रहा मंत्रे के अनुसार कैम्प का 700 से भी अधिक लोगों ने लाब उठाया और 30 से अधिक लोगों के निशुलक ऑपरेशन भी किये गए कैम्प के दुरान 700 से भी अधिक लोगों की आंखों की निशुलक जांच की गई जब की 30 से अधिक लोगों के निशुलक आपरेशन किये गए मुंबई से आई विशग्यों ने लोगों को सुविधाय मोहिया करवाई ग्रामिन विकास एबं पंचाहिती राजमंत्री अनीर शर्मा ने बताया कि कैम्प को राजनिती से दूर रखा गया था और इसका सभी ने पूरा लाब उठाया उन्होंने कैम्प के आयुजन के लिए सलमान खान का आभार भी चताया उन्होंने बताय की आने वाली 26 और 27 सितंबर को मंडी में ही त्री रोगों के बारे में एक और कैम्प लगाया जाएगा अनीर शर्मा ने लोगों से इसका भी पूरा लाब उठाने का आग्रह किया है क्योंकि बिंग हुमन का पहले तो मैं अभारी हूँ कि उन्होंने पहली वार हिमाचल के अंदर इस तरह का कैम्प रखा और सक्सेस्फुल कैम्प में कह सकता हूं इसे कि इतना हम चाहते थे लोग जो हैं बड़ चड़कर लोग आये हैं तो 26 ताइस का जो हमारा कारेकरम जो काईनी का है महिलाओं के लिए है विलिए उनको किस तरह के डाइट लेने चाहिए अच्छे एक्सपोर्ट आएंगे डॉक्टर तो हमार पास भी उपलाउद है परन्तों जो मुंबई से डॉक्टर आ रहे हैं वो अपनी एक्सपिरिंस यहां पर लोग से शेयर करेंगे तो आपके मादिम से मेरी सभी अलेक्टरोनी मीडिया से भी प्रिंट मीडिया से भी अनरूद रहेगा कि बढ़ चड़ कर इसका परसार करें जिससे कि जुर्त मंद लोग जो है इस तरह के कारकरों में आ सकें और उनका पर उपचार कर सकें वही लोगों में भी कैम को लेकर भारी उसार देखने को मिला लोगों ने उम्मीद चताई है कि सल्मान खान की ये संस्था आने वाले दिनों में भी लोगों को इसी प्रकार अपनी सेवाओं का लाब देती रहेगी बतादे की फिल्म अभिनेता सल्मान खान की सामाजिक संस्था बिंग हुमन की तरफ से मंडी शेर के यूब्लोक स्कूल परिसर में परदेश का पहला फ्री आई चेकप केम्प लगाया गया था रविबार से शुरू हुआ ये केम्प सोंबार को संपन हो गया इस केम्प में परदेश पर से आये लोगों ने भाग लिया और निशुलक सेवाओं का लाब उठाया